Radhe Radhe everyone, POOJA CORNAR VLOG में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज इसकी इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे नवरात्रि में या फिर अपने किसी बड़ी पूजा में akhand Jyoti जलाना चाहते हैं तो कैसे जला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हमें मिट्टी की akhand Jyoti चाहिए, या तो फिर इस प्रकार की पीतल की आपको akhand Jyoti मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाएगी, तो आप वो ले सकते हैं। अगर मिट्टी का आप akhand Jyoti ले रहे हैं तो एक रात में भिगो के पहले रख दीजिएगा। और फ्रेंड्स, बाती हमको चाहिए तो बाती हम इसकी लेंगे, कलावा की बनाएंगे और इसकी बहुत अच्छी जलती है। फ्रेंड्स, आप ये जो मेरा कलावा है ये एकदम प्योर सूती है, तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा कि सूती है कि नहीं, नहीं तो क्या होगा कि आपका नहीं अच्छे से जलेगा। तो इस बात का ध्यान दे लीजिएगा। मैं इसीलिए लेके आई हूँ, इससे ज्योति ही जलाती हूँ और ये देख के मैं पूछ के भी लाती हूँ। तो फ्रेंड्स, क्या होता है ना कि जो akhand Jyoti navratri में जलाते हैं उसके कुछ नियम होते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आप akhand Jyoti जलाएं तो हमें क्या आ, कुछ बातों का ना ध्यान देना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप जलाएंगे, आप कोई भी पूजा कर रहे हैं तो ज्योति हमें नीचे नहीं डायरेक्ट हम रख सकते हैं। वो कपड़ा एक बिछा के, एक चौकी रख के या फिर एक प्लेट रख के आपको रखना है, या फिर इस तरीके का अष्ट कमल दल बनाना है। तो मैं एकदम धीरे धीरे आपको बनाना सिखा रही हूँ, बता रही हूँ कि कैसे अष्ट कमल दल बना के आप इस पे ज्योति रख सकते हैं। अष्ट कमल दल बना के उसी पे कलश भी रखा जाता है। तो या तो आप अष्ट कमल दल रोली से बना लीजिए, हल्दी से बना लीजिए, प्लेट पे और रख दीजिए, या तो फिर इस तरीके से आप पहले चौकी बिछा लीजिए, उसके ऊपर कपड़ा बिछा के इस तरीके से अष्ट कमल दल बना बना सकते हैं। जब भी आप अखंड ज्योत जलाएं तो आपको घर से कभी भी घर को ना अकेला नहीं छोड़ा जाता है। आप किसी न किसी को रहना है, जैसे आप बाहर जा रहे हो तो घर में कोई ना कोई सदस्य रहना चाहिए। ज्योति को हम अकेला नहीं छोड़ सकते हैं। घर में कभी भी बोलते हैं ना कि ताला नहीं लगना चाहिए, मतलब एक साथ आप बाहर नहीं जा सकते हैं जब भी घर में ज्योति जलाई जाती है। तो हर समय घर में कोई ना कोई होना ज़रूरी होता है। अगर आप जॉब कर रहे हैं फ्रेंड्स या फिर आपको बाहर जाना ही है, मतलब आप जान जाना पड़ता है, तो आप एक काम ये कर सकते हैं कि आप किसी भी जैसे मंदिर है या फिर शक्तिपीठ है, वहाँ पे आप अखंड ज्योति जलवा सकते हैं। वहाँ पर सारा सामान आप दे के आ जाइए। बीच बीच में आप दर्शन के लिए जैसे एक दिन में चले जाइए या दूसरे दिन चले जाइए, तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। क्योंकि अगर ज्योति जलाएंगे, आप akhand Jyoti जला रहे हैं तो आपको रहना अनिवार्य रहेगा, आप घर को अकेला नहीं छोड़ सकते हैं। तो इस तरीके से हम अष्ट कमल दल बना लेंगे। ये ध्यान दीजिएगा कि आठ लाइनें होनी चाहिए, ये जो फूल बन गया है ये आठ होना चाहिए। तो एकदम इसीलिए मैं धीरे धीरे बना के दिखा रही थी कि ताकि बहुत लोगों को नहीं आता है तो वो अच्छे से आप लोग देख लीजिए। उसके बाद इस पे हम रखेंगे ज्योति को।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारा अष्ट कमल दल बन चुका है और हम इसमें रखेंगे ज्योति को। उसके बाद हमको क्या करना रहता है कि घी पूरा भर देते हैं। उसके बाद हमें माचिस से मंत्र के द्वारा जो अखंड ज्योति का मंत्र होता है वो बोलते हुए हमें जलाना रहता है। तो फ्रेंड्स अगर मंत्र आप लोगों को नहीं पता है तो मेरे चैनल पे मिल जाएगी अखंड ज्योति की मंत्र क्या बोलना चाहिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ ये वीडियो फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करिएगा ताकि लोगों को और लोगों को मदद मिल सके। Bye bye.